हाई अव्रीबन मैं हम जीट एंड हम कंटीन्यू कर रहे हैं अपने लिटेल नाइट मेर की सिरीज को अगाइस अभी आपके सामने को ये क्लिप्स चल रहे हैं न ये पिछले मिसन की रिकैप्स हैं अगर आप लोगों नहीं देखा है तो एक बार जाके जरूर चकाउट करना काफी जवर जैसमिसन था तो चलिए सुरू करते हैं हम अपने आगे की कहानी को विना टाइम को वेश्ट किये हुए और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो दूनोहाट फॉर्गेट टू लाइक और सब्सक्राइब ये क्या रूव है यार यहाँ तो चाहरो तरफ लासे ही लासे हैं और भाई अगर हमें यहाँ से बच कर जिंदा निकलना है ना तो हमारे बास दो आप्सन है यहाँ तो अपनी जान बचा कर भाग लो और यहाँ तो फिर उस मोटू डॉक्टर को मार डालो भाई वैसे मुझे दूसरा भाला ज्यादा सही लग रहा है क्योंकि यार उस मोटू डॉक्टर ने अपना जीना हराम करके रख्थ है ये क्या रूम है यार भाई थोड़ा समय चेक कर लेता हम इधर उधर उधर वो मोटू डॉक्टर तो नहीं है अब यार यह इधर ही है कोई भी हरकत मत करना यहां पर एक गेट है यार लेकिन वो ऐसे नहीं खुलेगा उसके लिए हमें एक इलेक्ट्रिक स्विच की जरूरत पड़ेगी भाई बुरे फस गये फिर से यार ओए लिटिल भाई उसको रख दे यार उससे धरवाजा नहीं खुलने वाला है भाई ये मनवानी करता है यार कुछ भी करता रहता है हमें एक छोटा सा टनल टाइप कर दिख रहा है सामने चल के देखते हैं भाई सैद हो सकता है अपनी चाह भी मिल जाए कहीं पर लेकिन ये क्या यार डॉक्टर साब भी यहीं पर है वे डॉक्टर नीचे भी चल लिया कर भाई कोई दिक्कत नहीं है एक सकंड यार सामने अपने कुछ चाह भी दिख रही है लेकिन उसको निकालें कैसे ये क्या कर रहा है भी बिल्कुल भी हरकत नहीं है इधरी आ रहा है यार ये आरी लेकि क्यों जा रहा है यार ओ भाई ये तो पूरी काटम कूटी मचा के रखा है मतलब पूरे हॉस्पिटल एरिया पर जितने भी हाथ पैड दिखते हैं अपने को कटे हुए यही मोटू डॉक्टर का कमाल है भाई छुप जाओ यार इधरी आ रहा है वो फिर से जैसे ये थोड़ा सा दाएं बाएं होगा ना तब हम निकलेंगे लेकिन भाई हमें सामने कुछ रास्ता दिखने ही रहा है जाना किदर है जल्दी आजा लिटिल अब फिर से आ रहा है छुप जा भाई क्या कर रहे है यार इन दोनों का कुछ समझ नहीं आता मुझे भाई ये चिपका कैसे रहता है दिवाल पर मेरो को यही समझ में नहीं आता अभी वो बिजी है और सामने अपने को एक छोटा सा गेट टाइप को दिख रहा है मैं इससे जाने की कोजिस करता हूँ यहाँ पर कौन सो रहा है यार ओ भाई इसके हॉस्पिटल पर कोई जिंदा आदमी तो दिखा कम से कम यहाँ पर एक लेफ्ट साइड में लीवर है और सामने सीड़ी है मुझे लग रहा ना इस लीवर से इसको सारी सक्तियां मिल रही है रुख जाओ अगर मैं इसको खीशता हूँ ना कुछ न कुछ तो जरूर होगा और वो अगर इधर आ गया मोटू डॉक्टर तो हम निकल जाएंगे चुक्षे आपसे लेकिन काफी रिस्की है भाई अगर उसने पकड़ लिया ना तो काट डालेगा अपने को चल छोटे जम्प कर अरे भाई उधर नहीं करना था सामने करना है जहां पर लीवर है कभी सुन लिया कर भाई मेरी भी यार ये मिल तो जाएगा ना मेरे कुछ समझ नहीं आ रहा यार भाई बात बन दी अपनी इसकी सांसे रुक रही है लेकिन मैं जल्दी से छुप जाता हूँ और स्वागत है हमारे मोटू डॉक्टर का भाई उसका पेशेंट मारा जा रहा है अभी मैं निकलू क्या भाई निकल छोटे भाग ले यहां से अगर स्लाइड नहीं मारनी है तेज से चल ले अगली रूम पर चावी लेके निकलते हैं वो किसी वी टाइम आ सकता है हमें ये काम जल्द से जल्द करना होगा जल्दी कर छोटे शिक्स क्या कर रही यार अच्छा उस बॉड़ी को खीच रही है ताकि मैं उससे होकर जा सकूँ भाई लिटिल तु कल्ले नाटक कर रहे भाई यहीं पे अभी वो मोटा आरक काट डालेगा दोनों को ठीक है अभी जंप कर हमें चावी मिल दू गई यार इसको मैं फेंक देता हूँ ये तूटती तो है नहीं चल्दी चल भाई जब तक उसको नहीं पता चल रहा ना इस चावी को ले चलके वहां पे लगाना और निकलना भी है भाई मेरी हार्टबीट तेज हो रही है उसको किसी टाइम भी पता चल सकता है ओ यार धंसे लगा ले ये फेंक क्यों रहा है गेट उखुल गया लेकिन भाई बैड निउस उसको पता भी चल गया दे रहा यार चीजों को जाना कहा है यार एक तो रास्ती भी कुछ पता नीचल रहे है सामने तो रैंप है एक अब यार यह रूख क्यों गया भाई लिटिल यार क्या कर रहा है तू इस बार मैं पूरी दम से भागने वाला हूं पकड़ के दिखा मोटे भाई सिक्स अच्छा भाग रही है भाग ले छोटे जंप कर और यह पी क्या रखे हुए है सायद बच जाएंगे कितना भागना भाई बच गया यार काफी क्लोस था अभी कैसे आओगे मोटू डॉक्टर बेड़ के नीचे अभी यह क्या कर रहा यार वो बेड़ को दबा रहा है भाग लिटल नेकी चटनी बन जाएगी तेरी सामने क्या है सामने कोई गेट खुला है मैं अंदर जाके देखता हूँ यह क्या जगह है यार एक सिकंड यह तो राक है सायद भाग लिटल अब फिर पकड़ा गया यार लेकिन हम इसको यहाँ पर ट्रैप कर सकते हैं यहाँ समय अगर लेप्ट साइड पर आ जाओ ना तो हो सकता है हम इसको यहाँ पर बंद कर दें और यहाँ पर राक है इसका मतलब यहाँ पर डेड बॉडी जलाई जाती है जल्दी कर छोटे मार डालेगा वो तुझे भाई कैसे दबा रहा यार उसको प्लेट को ओके यहाँ पर ही क्लीवर दिया हुआ है इसको मैं खीचता हूँ क्या बात है यार यह तो जल्द के खाक हो गया और क्या सैवेज बच्ची है यार देखो उसको मार कर आग ताप रहे हैं उसी के डेड बॉडी से तो फाइनली यहाँ से हम अपने मोटू डॉक्टर का चैप्टर इंड करते हैं और भाई सेल्ब्रेट करना तो बनता है कर ले लिटिल लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि हम लोग खत्रे से निकल चुके हैं और यहाँ पर एक अंकल जी भी डले हैं सुभाई लोग हम लोग यहाँ से निकलने वाले हैं और इसके आगे की जरनी हम कंटिन्यू रखेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो पर अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो डूनाट फॉर्गेट टू सब्सक्राइब मिलता हूं मैं आपको नेक्स्ट वीडियो पर तब तक मैं आपसे लेना चाहूंगा बाई